दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं कि किसी diagonal member के, है ना, Truss के किसी diagonal member के लिए INFLUENCELINEDIAGRAM कैसे बनाते हैं हम लोग। ठीक है, तो पहले मैं आपको बता दूँ INFLUENCELINEDIAGRAM क्या होता है। दोस्तों कोई भी रोलिंग लोड या मूविंग लोड जो होता है उसके कारण उसका जो इफेक्ट देखना होता है हमें कि ना उसके उसका क्या इफेक्ट जनरेट हो रहा है, उस इफेक्ट को देखने के लिए हम लोग बनाते हैं INFLUENCELINEDIAGRAM। क्योंकि स्टैटिक लोड के लिए हम लोग क्या बनाते हैं, शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाते हैं कि भाई ये कोई पर्टिकुलर बीम है उसमें क्या है, कोई एक पॉइंट लोड लग रहा है तो उसके लिए क्या शियर फोर्स जनरेट हो रहा है, क्या बेंडिंग मोमेंट जनरेट हो रहा है। क्योंकि ये जो लोड है वो फिक्स है, लोड कैसा है, फिक्स है। अब यही लोड अगर मूव करने लगे, है ना, यही लोड अगर हमारा ये पर्टिकुलर कोई लोड ऐसे मूव करने लगे, है ना, ऐसे करके यहाँ से यहाँ, यहाँ से ऐसे मूव करने लगे, तो इसका इफेक्ट हम लोग शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम के थ्रू शो नहीं कर पाएंगे। हमें उसके लिए किसका यूज़ करना पड़ेगा, उसका हमें उसके लिए हमें यूज़ करना पड़ेगा INFLUENCELINEDIAGRAM का। ठीक है, तो INFLUENCELINEDIAGRAM हम लोग बनाते हैं मूविंग या रोलिंग लोड के लिए। ये हमें समझ में आ गया। आज का इस पर्टिकुलर टॉपिक का हमारा मेन जो डिस्कशन रहेगा वो हम diagonal member के लिए INFLUENCELINEDIAGRAM कैसे बनाते हैं उस पर बात करेंगे। तो ये कोई डीजे कोई diagonal member है, इस पर्टिकुलर मेंबर में, है ना, इसमें इस पूरे Truss में लगने वाले लोड के कारण इस पर्टिकुलर मेंबर में क्या वेरिएशन आएगा, इसका क्या INFLUENCELINEDIAGRAM बनेगा, वो हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो देखते हैं डीजे एक diagonal member है। ठीक है, तो इस, इस डीजे diagonal member में, है ना, क्या इफेक्ट आएगा जब लोड इस पूरे Truss में मूव करेगा। जब कोई लोड यहाँ पे आएगा, इसके बाद ये लोड अगर मान लीजिए ऐसे मूव करते हुए यहाँ आता है, तो इस डीजे का INFLUENCELINEDIAGRAM कैसे बनेगा। यहाँ आता है, यहाँ आता है, यहाँ आता है, यहाँ आता है, तो कैसे क्या बनेगा। तो ऑलरेडी ये डायग्राम हमारा नीचे बना हुआ है, इसे हम बनाएंगे कैसे ये भी हम समझेंगे, पर थोड़ा सा एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जब ये रहेगा तो यहाँ पे देखिए इस डायग्राम में नीचे आपको दिख रहा होगा कि कोई यहाँ पे आपको, अ, लोड नहीं दिख रहा है या फिर ILD में कोई वेरिएशन नहीं दिख रहा, ज़ीरो है। ठीक है, और जैसे जैसे हम लोग इस लोड को आगे बढ़ाते जाएंगे तो देखिए, है ना, ये हमारा ILD ऐसे बढ़ता जा रहा है, फिर ये ऐसे बढ़ता जा रहा है, ऐसे बढ़ता है। इसका मतलब क्या है कि जब भी ये लोड ऐसे आगे मूव कर रहा है, लोड यहाँ से यहाँ आ रहा है, तो क्या हो रहा है, डीजे में टेंशन बढ़ता जा रहा है। ये ऊपर की तरफ ग्राफ शो कर रहा है ना, डीजे में टेंशन बढ़ता जा रहा है, फिर बढ़ता गया टेंशन, फिर यहाँ पे मैक्सिमम टेंशन हो गया। उसके बाद जैसे ही ये यहाँ पे इस पर्टिकुलर किसी पॉइंट में आया तो डीजे में क्या हुआ, इफेक्ट जो है बिल्कुल ज़ीरो हो गया, ठीक है। उसके बाद फिर ये इसको हमने आगे बढ़ाया यहाँ पे, तो अब इसमें कंप्रेशन आ गया दोस्तों। ये देखिए ये कंप्रेशन आ गया। कंप्रेशन कैसे, ये देखिए ये, ये जो ग्राफ है ये हमारा है ना ज़ीरो लाइन से नीचे आ गया। और इसके बाद जब ये पॉइंट लोड यहाँ एंड पे गया है ना, ये एंड पे मूव किया ये लोड, तो फिर से हमारा यहाँ पे इफेक्ट जो है ज़ीरो हो गया दोस्तों। तो ये हमारा INFLUENCELINEDIAGRAM हमें शो कर रहा है किसका, डीजे के लिए, पर्टिकुलरली डीजे के लिए। तो ये आईएलडी बनाते कैसे हैं ये देखते हैं कैसे बनाते हैं दोस्तों। हम हर एक पॉइंट में क्या रखेंगे, यूनिट लोड रखेंगे, हर एक पॉइंट में यूनिट लोड रखेंगे वन, ठीक है। और उसका इफेक्ट देखते हुए हम लोग यहाँ पे ये आईएलडी ड्रॉ करेंगे। अब आप बोलोगे कि यूनिट लोड रखोगे तो मान लीजिए यहाँ पे अगर 50 किलो न्यूटन का लोड आ रहा है तो उसको कैसे फिर आप यहाँ पे जस्टिफाई करोगे। तो इसका यही फ़ायदा है कि हम वन के लिए बनाते हैं और जैसे इसका जो इफ़ेक्ट आ रहा है फिफ्टी का आ रहा था, तो यहाँ पे जितना भी लोड आएगा उसको हम फिफ्टी, जितना भी इफेक्ट आएगा उसको हम फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे जो इफेक्ट हमारा आ रहा होगा उसको हम फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आ गया हमारा फाइव फॉर एग्जांपल, तो यहाँ पे एक्चुअल यूनिट लोड रखने के कारण कितना आ गया हमारा फाइव आ गया, पर यहाँ पे यूनिट लोड नहीं आ रहा है, आप बोल रहे हो फिफ्टी किलो न्यूटन लोड आ रहा है, तो हम क्या करेंगे इस फाइव को फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो एक्चुअल इफेक्ट कितना आएगा टू फाइव ज़ीरो है ना, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, टू फिफ्टी। तो ये बेनिफिट होता है हमारा कि हम किसी भी अप्लाइड लोड के लिए फिर वहाँ पे यूनिट, अ, हमारा आईएलडी देख सकते हैं। तो चलिए देखिए, जैसे मान लीजिए हमें डीजे के लिए क्या बनाना है, आईएलडी बनाना है, ठीक है, डीजे के लिए आईएलडी बनाना है, तो हम क्या करेंगे, यूनिट लोड रखेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर रखने वाले यूनिट लोड के कारण इसमें कोई इफेक्ट नहीं आएगा, ज़ीरो आ जाएगा हमारा। अब हम इस यूनिट लोड को मूव करेंगे पॉइंट बी पे, पॉइंट बी पे मूव करेंगे दोस्तों, है ना। जब हम बी पे यूनिट लोड रखेंगे तो इससे पहले हम लोग क्या करते हैं, summation of moment about A zero calculate कर लेते हैं, ठीक है। ए के अबाउट मोमेंट निकालते हैं, तो ए के अबाउट मोमेंट निकालेंगे तो क्या होगा, इस पॉइंट को फिक्स कर देंगे, ठीक है। अब बाकी सारे लोड्स के कारण इफेक्ट निकालेंगे तो हमको क्या करना पड़ेगा, आर वाई इंटू यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, तो ये हमारी यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी है, फाइव एल है इंटू आर वाई, ठीक है, रिएक्शन इन अपवर्ड डायरेक्शन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कोई लोड लग रहा है कि नहीं लग रहा, हमने लेकिन यहाँ पे पॉइंट बी पे यूनिट लोड लगाया है, तो पॉइंट बी पे यूनिट लोड लग रहा है और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, ऐसी है, ये इसको ऐसे मूव करवाएगा, ठीक है ना, तो हम इसको माइनस कर देंगे और ये इसको ऐसे मूव करवा रहा था, है ना, तो ये वन के कारण, और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, वन है, तो हम ये ऐसे कैलकुलेट कर लेंगे, तो यहाँ से हमारा आर वाई कितना आ जाएगा, वन बाई फाइव आ जाएगा दोस्तों।
ठीक है, इसके बाद हम लोग को क्या करना है, ये आर वाई हमारा वन बाई फाइव आ गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से सेक्शन काटेंगे, डी जे का एक सेक्शन ऐसे कट करेंगे। डी जे का हमने सेक्शन कट किया तो ये देखिए दोस्तों कुछ ऐसा हमारा निकल के आ गया। ठीक है, अब हमें क्या करना है, summation of forces in Y direction निकालना है। तो ये जो हॉरिजॉन्टल लग रहे हैं ये फोर्सेस, ठीक है, इनका हमको कोई मतलब नहीं है, ये फोर्स ये फोर्स का हमें कोई मतलब नहीं है। वर्टिकली कौन सा फोर्स लग रहा है, एक ये लग रहा है, ठीक है, ऊपर की तरफ, और ये डीजे जो है, डीजे कुछ ऐसा लग रहा है तो इसका एक कंपोनेंट आएगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, है ना, इसका कंपोनेंट आएगा, क्या आएगा इसका component, F D J by root two, ठीक है, जो इसका है ना और कॉस कंपोनेंट आएगा वो F D J by root two आएगा। तो ये हमने यहाँ पे इनको हम सॉल्व कर देंगे। तो ये ऊपर लग रहा है और ये नीचे लग रहा है, तो दोनों को हम इक्वेट कर देंगे, ये दोनों को एक दूसरे के इक्वल भी रख सकते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे ये force, summation of forces in Y direction निकाल लिया। ठीक है, अब तो यहाँ से एफ डी जे की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, रूट टू बाई फाइव या two by five root two. तो ये हमारी एफ डी जे की वैल्यू आ गई। कब आई ये, जब हमने यूनिट लोड रखा था पॉइंट बी पे। तो पॉइंट बी पे यूनिट लोड रखने के कारण क्या इफेक्ट आ रहा है डी जे में, ये two by five root two. Similarly अब हमको क्या करना है, है ना, अब हमें करना है कि हम यही पॉइंट लोड सी पर रखेंगे। पॉइंट लोड हम क्या करेंगे, सी पर रखेंगे, सी पर, sorry unit load, unit load हम सी पर रखेंगे। और जब हम सी पे यूनिट लोड रखेंगे तो देखिए हमारा क्या हो जाएगा, हम क्या करेंगे फिर इसके बाद जब हम सी पे यूनिट लोड रखेंगे तो फिर से हम मोमेंट निकालेंगे और फोर्सेस को इक्वेट करेंगे। तो जब सी पर यूनिट लोड रखने के कारण हमारा एफ डी जे की वैल्यू कितनी आएगी दोस्तों, सिमिलर तरीके से सॉल्व करना है, यू कैन सॉल्व इट, बस आप ये इस मेथड को एक बार समझ लें और एक बार ध्यान से करेंगे तो ईजिली आपको हो जाएगा। तो सिमिलरली आप जब एफ डी जे की वैल्यू निकालोगे तो कितनी आएगी, four by five root two. ठीक है, तो ये four by five root two यहाँ पे लिख दिया हमने। जब आप पॉइंट लोड रखोगे कहाँ पे, पॉइंट लोड रखोगे आप पॉइंट डी पे, डी पे रखोगे तो आपकी एफ डी जे की वैल्यू आएगी six by five root two, है ना। इसी तरीके से जब आप कंटिन्यूसली ऐसे रखते जाओगे ना, सिमिलरली ये हमने लिखा है कि सी पर लोड, सी पर रखोगे तो four by five root two, D पर रखोगे तो six by five root two, E पर रखोगे तो two by five root two, E पे रखोगे तो two by five root two, और यहाँ पे तो भी, यहाँ पे तो ज़ीरो ही आएगा, कोई इफेक्ट नहीं आएगा। तो इस तरीके से हमारा यहाँ पे ये INFLUENCELINEDIAGRAM हम लोग बना लेंगे, ऐसे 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 और ये ऐसे। दोस्तों ये जो ऊपर साइड है ये क्या शो कर रहा है, टेंशन शो कर रहा है, ये जो नीचे है ये कंप्रेशन शो कर रहा है। तो इस तरीके से इसका मतलब हुआ जैसे कोई भी आप, कोई भी व्हीकल आप, हम लोग मान के चलें, जैसे कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी व्हीकल है वो मूव कर रहा है, ठीक है, कोई भी एक्स वाई जेड व्हीकल जो है मूव कर रहा है, मान लीजिए यहाँ से यहाँ, ठीक है, यहाँ से यहाँ मूव कर रहा है, तो इसका जो भी वेट होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, इस ILD से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से ये जैसे ये यहाँ से आगे बढ़ा तो टेंशन आएगा डीजे पे, आगे बढ़ा फिर से डीजे पे टेंशन आएगा, फिर आगे बढ़ा फिर डीजे पे टेंशन आएगा। अभी आगे बढ़ेगा इस पॉइंट पे क्या होगा, डीजे पे कोई इफेक्ट नहीं आ रहा, ज़ीरो हो जा रहा है। फिर ये यहाँ पे आया तो डीजे पे क्या आ रहा है, कंप्रेशन आ रहा है नीचे की तरफ, ठीक है। और यहाँ पे जब ये लोड पॉइंट लोड आएगा तो डीजे में कोई इफेक्ट नहीं आएगा। तो ये था हमारा diagonal member का influencelinediagram. बहुत इजीली बहुत अच्छे से हमने इसको समझा है। तो इस तरीके से ये रोलिंग लोड या मूविंग लोड के इफेक्ट को दिखाता है दोस्तों, और इस तरीके से हम लोग कैलकुलेट करके influencelinediagram हम लोग इजीली बना सकते हैं। Thanks for watching.